नहाने से 30 मिनट पहले अगर आपने इस टोनर स्लैश सीरम का एप्लीकेशन अपने स्कैल्प पर कर लिया तो यकीन मानिए कोई भी परेशानी जो आपके स्कैल्प पर है या हो सकती है, ये उसका समाधान कर सकता है। किसी भी प्रकार का डैंड्रफ, कितना भी severe hair fall, hair regrowth आप देख रहे हैं, हेयर ग्रोथ आप करना चाहते हैं, इन सभी चीज़ों में ये आपको हेल्प कर सकता है। और अगर कहीं साथ में इस टोनर का कंजम्पशन भी कर लिया तब तो बस ऐसी हेयर ग्रोथ होगी ना कि कोई नहीं रोक सकता, आपका वो गंदा वाला तकिया भी नहीं। जी हाँ, कब धोया था लास्ट टाइम नीचे लिखकर बताना। आज जो एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगी, अगर आपको समझ में आ गई और अकॉर्डिंगली आपने इसको एग्जीक्यूट अपने लिए कर लिया तो बस आप इतना खुश होने वाले हैं ना कि मैं भी बहुत खुश हो जाऊंगी। तो आइए जानते हैं what all needs to be done. और अगर प्रेजेंटेशन कहीं भी रास्ते में पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में हमें अवश्य बताइएगा। Hi everybody, welcome back to the channel. I hope आप बहुत खुश हैं और अपना बहुत अच्छा ख्याल रख रहे हैं। जल्दी से मुझे नीचे लिखकर बताइए कि आपके हिसाब से आपके hair care का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, मतलब जिसके बिना आप सोचते हैं कि भाई hair care पॉसिबल नहीं है। It could be shampoo, serum, कुछ भी हो सकता है। नीचे लिखकर बताइए ज़रा, हम कुछ चेक करना चाहते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, इस ब्यूटीफुल से फैमिली का नाम है preity prerna, जहां पर मैं बहुत ही खूबसूरत do it yourself hair care, skin care and health care चीज़ें शेयर करती हूँ। अगर आप भी इन सब टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं तो इस चैनल का हिस्सा अवश्य बनिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ दो चीज़ें शेयर करने के लिए आई हूँ। एक हेयर टोनर जिसको आप सीरम की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं और एक हेयर टॉनिक जो जिसका हम कंजम्पशन करने वाले हैं, यानी कि हम इंटरनल बॉडी को भी हेल्प कर रहे हैं ताकि वो अपने आप को हील कर सके और हम टॉपिकल एप्लीकेशंस भी करने वाले हैं ताकि बाहर से भी हमारी स्किन को, हमारे स्कैल्प को वो चीज़ें मिलती रहें और जो प्रोसेस है ग्रोथ का, Hair Fall को रिस्ट्रिक्ट करने का, वो फास्टन किया जा सके। इसीलिए ध्यान से एक्सप्लेनेशन को सुनिए, इंग्रेडिएंट्स को देखकर ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्यों काम करने वाला है और क्यों आपको ये हेयर ग्रोथ देने वाला है और इतना कॉन्फिडेंटली मैं आपके आपसे क्यों कह रही हूँ कि इसका आप सेवन कीजिए। तो आज के हमारे हेयर टोनर और हेयर टॉनिक को बनाने की प्रक्रिया को शुरू करने के लिए सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पर आपको चाहिए वो है एक कंटेनर जिसको आप हीट होने के लिए रख देंगे और इसमें आपको लेना है 750 ml of drinking water. जी हाँ, आप पेयजल का इस्तेमाल यहाँ पर करेंगे क्योंकि हमें कंज्यूमेबल बना रहे हैं, इसीलिए टैप वाटर का इस्तेमाल यहाँ नहीं होगा। इस पानी को आप अच्छे से खौलने दीजिए। जब आपको दिखे कि इसमें बबल्स बनने लगे हैं, अब हम इसमें इन्फ्यूजन स्टार्ट करेंगे बहुत ही ताकतवर चीज़ों का। सबसे पहली चीज़ जो आपको यहाँ पर लेनी है वो है 2 Table spoon ऑफ मेथी दाना, यानी कि fenugreek सीड्स। इसके बारे में आई नीड नॉट से, मैंने चैनल पर बहुत सारे चैलेंजेस आपको दिखाए हैं जहां पर एक वॉश में हमने Hair Fall को रिस्ट्रिक्ट किया था। लेकिन अगर डेफिशिएंसी अंदर से होगी तो बाहर का टॉपिकल एप्लीकेशन एक बार आपको रिजल्ट देगा, लेकिन क्योंकि डेफिशिएंसी अंदर से है तो वो वापस आ जाएगा।
इसीलिए आज हम दोनों काम करने वाले हैं ताकि अंदर से भी हो तो टॉपिकल एप्लीकेशन में कोई भी परेशानी ना हो। मेथी दाना में सबसे ज़्यादा होता है आयरन कंटेंट। जी हाँ, तभी आपके फॉलिकल्स को वो शक्ति मिलती है कि वो बालों को आसानी से छूटने नहीं देता, गिरने नहीं देता। अगर आप चाहते हैं कि आप fenugreek के बारे में और पढ़ें तो प्लीज़ गो फॉर इट। आपको इसकी ताकत के बारे में पता चलेगा और आपको लगेगा कि अरे प्रेरणा ने तो कुछ बताया ही नहीं, ये तो बहुत ज़्यादा ताकतवर है। जी हाँ, ये सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स के बारे में जितना कहा जाए उतना कम। दूसरा पावरफुल इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है 2 Table spoon ऑफ कलौंजी के बीज यानी कि नाइजेला सीड्स। ये अकेला ऐसा कंटेंडर है जो कि आपके शरीर में किसी भी प्रकार के health issue, skin issue, hair issue को अकेला सॉल्व कर सकता है। इसका कंजम्पशन शुरू कर दीजिए, इसका एप्लीकेशन शुरू कर दीजिए and you are good to go. ये इतना पावरफुल है कि इसके अंदर जो विटामिन्स मिलते हैं, विटामिन ए इसके अंदर है, विटामिन बी, बी ट्वेल्व इसके अंदर है। बी ट्वेल्व जिसकी डेफिशिएंसी की वजह से Hair Fall होता है वो इसमें बहुत अच्छी मात्रा में है। नाइसिन इसमें होता है, इसके अंदर अमाइनो एसिड्स होते हैं। आप सभी जानते हैं हमारे बाल प्रोटीन है और ये बहुत अच्छी, अ, एनवायरनमेंट आपके बालों को, आपके हेयर फॉलिकल्स को देता है, जिसकी वजह से वो बहुत अच्छी ग्रोथ कर पाते हैं। तो इसका हमने यहाँ पर इन्फ्यूजन कर दिया। तीसरी चीज़ जो आपको यहाँ पर लेनी है वो है 1 Table spoon of white rice, जो आप खाते हैं एग्जैक्टली वही वाला। वाइट राइस को हम यहाँ प्रोटीन कंटेंट के लिए नहीं, कार्ब्स के लिए नहीं, हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, इसके अंदर एक पिगमेंट होता है जिसको कहा जाता है इनोसिटॉल, जो कि लगने के बाद भी आपके बालों में रह जाता है। इसको शाइन देता है, आपके क्यूटिकल्स को हील करता है, आपके हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रेंथ देता है। किसी भी प्रकार का डैंड्रफ अगर हो रहा है तो उसको फिक्स करने में हेल्प करता है। तो अब आप बताइए कि राइस का सिर्फ एक चम्मच यहाँ पर जो मैजिक करने वाला है, you are going to be really amazed. चौथा पावरफुल इंग्रेडिएंट जिसका इन्फ्यूजन हम यहाँ पर करने वाले हैं वो है गुड़हल का फूल यानी कि हाइबिस्कस फ्लावर। अब देखिए ये एक इतना इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है कि मैं चाहती हूँ कि प्लीज़ आप इसके बारे में पढ़िए। इसके अंदर विटामिन सी इतना ज़्यादा अमेजिंग होता है जिसकी वजह से आपके बालों में शाइन आती है। ये एक लैक्सेटिव का काम करता है, इसलिए आपकी हेल्थ के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी सेफ ऑप्शन है। आप इसको खा सकते हैं। जी हाँ, गुड़हल का फूल कभी तोड़िए और जब बस ऐसे ही खा जाइए, नो प्रॉब्लम एट ऑल। अगर आपके पास फ्रेश फ्लावर्स हैं तो आप उसकी पेटल्स यहाँ ले सकते हैं। मेरे घर में जो गुड़हल का फूल है वो रोज़ कम से कम 2 फूल यहाँ पर आते हैं और शाम को ये बंद हो जाता है। सिर्फ एक ही दिन की लाइफ होती है इन फ्लावर्स की, तो मैं शाम को इन्हें तोड़ के, शाम को नहीं, आई मीन नेक्स्ट डे इनको जब ये बंद हो जाते हैं इनको तोड़ के और रख लेती हूँ। तो ये मेरे पास सारे के सारे ड्राइड, अ, फ्लावर्स हैं जो कि इसी हफ्ते के हैं। तो आप देख सकते हैं दे आर सो ब्यूटीफुल। अगर आप कोई एलर्जिक पर्सन है तो इसका जो ऊपर, अ, पोलन्स होते हैं इनको आप हटा दीजिए, सिर्फ पेटल्स का इस्तेमाल कीजिए। लेकिन अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप पोलन भी यहाँ ले सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। और इसको आप अच्छे से बॉईल होने दीजिए, अपना जो रंग है, जो अपना न्यूट्रिशन है वो पानी में रिलीज़ करने दीजिए। आप देखेंगे कुछ समय के पश्चात ये बिल्कुल कलरलेस हो जाएंगे और अपना सारा रंग इस पानी में दे देंगे। और ये जो पानी है मेथी दाना और गुड़हल की वजह से हल्का सा स्लाइमी भी हो जाएगा। जी हाँ, बट जस्ट डोंट वरी, ये बिल्कुल सेफ है आपके खाने के लिए भी, लगाने के लिए भी, and it's absolutely fine. Last ingredient जिसका इस्तेमाल हमें यहाँ पर करना है वो है कड़ी पत्ता। मेरे पास फ्रेश करी लीव्स नहीं थे, इसीलिए मैंने यहाँ पर सूखे हुए कड़ी पत्ते का इस्तेमाल किया है। मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि कड़ी पत्ते के अंदर अगेन मैं, मैं आप बोलेंगे प्रेरणा तो उसके लिए भी यही बोला था, इसके लिए भी, क्योंकि ये इतने पावरफुल हैं। कड़ी पत्ता अकेला चैनल पे ही कितने सारे लोग हैं, कम ऑन फैमिली नीचे लिखकर बताओ कौन कौन है वो लोग जिन्होंने सिर्फ कड़ी पत्ता खा के अपना Hair Fall हटा दिया। ऐसा होता है, don't laugh, it's very much possible. आप कड़ी पत्ते को सिर्फ च्यू कीजिए, इसका जूस पी लीजिए एंड आप देखेंगे आप जो कर रहे हैं वो करते रहिए। ये आपके बालों को बहुत अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करता है, बहुत अच्छा नरिशमेंट देता है। इसके इंग्रेडिएंट्स, इसके जो न्यूट्रिशन है उसके बारे में आप पढ़िए, you will be amazed, amazed. तो मैंने यहाँ ड्राइड करी लीव्स ली है, हैंडफुल ऑफ इट, और आप देखेंगे कि पानी में जाती है ऑब्वियसली इनमें लाइफ आ जाती है, ऐसा लगता है जैसे एकदम फ्रेश है। लेकिन अगर आप फ्रेश लेंगे तो और भी बढ़िया, लेकिन मेरे पास नहीं थे इसलिए मैंने ड्राइड लिए हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को बॉईल होने दीजिए। जब ये अप्रॉक्सीमेटली थ्री फोर्थ रह जाए, यानी कि तीन चौथाई जितना आपने लिया था, सेवन फिफ्टी एम एल लिया था, अप्रॉक्सीमेटली ये फाइव हंड्रेड एम एल रह जाए, तब आप गैस को बंद करेंगे। जब ये बॉईल हो रहा होगा ना, इट लुक्स सो ब्यूटीफुल, और आप देखेंगे कि सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स ऑलमोस्ट फूल जाते हैं और अपना सारा का सारा जो न्यूट्रिशन है वो पानी में रिलीज कर देते हैं। प्लीज़ मेक श्योर कि कुछ लोग बहुत यू नो फुल गैस पे बनाते हैं, समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट। सब घरों की आंच अलग-अलग है, यू नो पानी की क्वालिटी अलग है, कंटेनर हमने अलग-अलग लिए हैं, इसलिए टाइम ऊपर नीचे हो सकता है। सबसे ईजीएस्ट वे है कि चावल पक जाना चाहिए, right? It's very simple to observe. अगर आपका चावल पक गया है, जो मेथी दाना है वो पक गया है और आसानी से पिचक रहा है, it is ready, it is absolutely ready. आप गैस बंद कर देंगे और इसको साइड रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। जी हाँ, गर्म आपको कुछ नहीं करना।
अच्छे से इसको कूल डाउन होने दीजिए, इंग्रेडिएंट्स इसी के अंदर रहने दीजिए ताकि वो अच्छे से इसमें इन्फ्यूज़ हो जाएं। और इसके बाद आप इसको छान लेंगे। ऑब्वियसली इसको छान के आप एक कांच की बॉटल में रख लेंगे और ये आपका वीकली टोनर, टॉनिक बनकर रेडी हो गया है, जिसका कंजम्पशन आपको करना है। टेस्ट के बारे में कुछ मत बोलिएगा, बाल बचाने ना, दवाई तो खा लेते हो आप, इतनी कड़वी होती है। ये तो सिंपल सी चीज़ है, आपने सामने अपने सामने प्रत्यक्ष रूप से बनाई है। बहुत ही सारी चीज़ें खाद्य थी, ऐसी तो कोई थी नहीं कि जानलेवा थी कि भाई खा लिया, अरे कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है, आसानी से आप इसको खा सकते हैं। मैं आपको बताती हूँ कैसे आपको कंजम्पशन करना है। और जो बचा है उसको आप एक स्प्रे बॉटल में ले लेंगे, ठीक है, अच्छे से neat and clean spray bottle में लीजिए और ये आपका टोनर बन गया है। प्रेरणा, दिस इज चीटिंग, वही खाना वही लगाना। अच्छा ठीक है, फाइन, ऐसा करो जो स्प्रे है ना उसमें आप एसेंशियल ऑयल डाल लो खुशबू के लिए, if at all you want. आप लोगों की अगड़म शगड़म चाहिए होता है, जो बहुत पावरफुल चीज़ें होती है ना वो बहुत सिंपल होती हैं। सिंपल चीज़ें आपको पचती नहीं है, आपको तो कुछ चाहिए अगड़म शगड़म डाल दो, डाल लो essential oil, but it is absolutely fine and absolutely ready to be used. जी हाँ, अब यूजेज कैसे करनी है, सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ टोनर के बारे में कि ये जो टोनर है ये बहुत पावरफुल है। अगर आप ओवरनाइट अपने बालों में लगा के रख सकते हैं तो नथिंग लाइक इट। लेकिन मेरी वो वाली जनता जिन्हें हमेशा शिकायत रहती है, हमें ऑफिस जाना होता है और आप हमेशा ऐसी चीज़ें बताते हो जो हम ऑफिस जाते हुए नहीं कर सकते, ये तो कर सकते हो ना भैया। सुबह उठते ही, उठे ही, बस उठते ही सीधा बाल अच्छे से अपने बालों में स्प्रे कर लिया, उसके बाद अपना ब्रश कर लिया, रेडी हो गए, मम्मी से किट-किट कर ली, वॉट एवर इट इज़, और फिर रेडी हो जाए। मतलब जैसे आप नहाते हैं वैसे नॉर्मली नहा जाइए। क्या शैम्पू करना ज़रूरी है? शैम्पू करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन बाल धोना ज़रूरी होगा क्योंकि इसमें राइस और मेथी दाना है तो हल्का सा स्लाइमी फील होता है, राइट। कई जगह पर मांड एकदम खिट जाता है जिसकी वजह से वो वाइट फ्लेकीनेस नहीं होता है, तो आप अपने लिए चेक कर लीजिए, अगर फ्लेक्स नहीं दिख रहे हैं तो लगा के रख लो भाई, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर फ्लेक्स दिख रहे हैं तो प्लेन वाटर वॉश आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो शैम्पू करोगे बहुत बढ़िया, प्लेन वाटर से धोगे तो भी बढ़िया, बिल्कुल ही नहीं धोना चाहते ये आपको चेक करना पड़ेगा क्योंकि हल्का ऑयली लगेगा, हल्का स्लाइमी लगेगा। तो अब आप, आपके ऊपर है जैसे आप कंफर्टेबल हैं। टॉकिंग अबाउट द टॉनिक कि इसका कंजम्पशन कैसे किया जाएगा, ये जो हमने बनाकर प्रिपेयर किया है ये एक हफ्ते के अंदर आपको कंज्यूम करना है। अगर आप कोई ऐसे जन है जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे बाल उगाने हैं, I don't care about the taste, लीजिए चम्मच में दो चम्मच घटक जाइए, नो वरीज, डन।
हमें फ़र्क पड़ता है, हमें तो टेस्ट मैटर करता है। एक चम्मच आधे ग्लास में मिला के पी जाइए, फाइन, डाइल्यूट हो गया, हल्का कड़वा है बट घटक जाइए, नो प्रॉब्लम। हम नहीं कर सकते, टेस्ट इज एवरीथिंग, फाइन। तो आप आधे ग्लास पानी में एक चम्मच ये ले लीजिए और आधे से भी कम चम्मच आप शहद मिला लीजिए, हल्का मीठा हो जाएगा, फिर घटक जाइए। पर्पस है कि इस टॉनिक को आपके पेट तक पहुंचाना है ताकि आपके सिस्टम को मिल सके और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल सके। अगर आप first thing in the morning ये ले सकते हैं जैसे आपका मॉर्निंग ड्रिंक, तो बहुत ही बढ़िया। अदरवाइज आई वुड सजेस्ट कि आप नहाने से पहले, वैसे भी नहाने से पहले एक ग्लास पानी पीना चाहिए, आपका ब्लड प्रेशर ठीक रहता है, you would yourself feel very अच्छा फील होता है। तो आप करके देखिए, नहाने से पहले ग्लास में मिलाइए, पी के चले जाइए, सिंपल, अप टू यू। जब आपके पास टाइम है ना, उन आलसी लोगों के लिए जिनको करना ही नहीं है, करता ही नहीं, हमें नहीं पता, हम याद नहीं रख सकते कब लगाना है, कभी भी पी लो, फाइन, जब पी सकते हो पी लो। पर्पस है कि ये आपके पेट में, आपकी पुटकी में चला जाए, आपके सिस्टम को मिल जाए और आपके अंदर कोई डेफिशिएंसी ना हो और जो टॉपिकल एप्लीकेशन आप कर रहे हो वो बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे। Now answering all the questions जो ऑलरेडी आपके माइंड में आ चुके हैं, क्या बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्या इसको फ्रिज में स्टोर करना है? गर्मियाँ आ चुकी हैं, ऑब्वियसली फ्रिज में ही स्टोर करना है। जिनके पास फ्रिज नहीं है वो पानी का कंटेनर लेके उसमें रख सकते हैं, इस वजह से कुछ समय और लंबा चल जाएगा। आई कैन नॉट गारंटी कितने समय, but yes you can do that for sure. क्या इसके कोई साइड इफेक्ट हैं? कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन इसमें मेथी दाना का इस्तेमाल हुआ है जिसकी तासीर गर्म होती है, इस वजह से पानी का कंजम्पशन ज़्यादा रखिएगा। हम कंज्यूम कर रहे हैं एक चम्मच हालांकि, लेकिन फिर भी पानी अच्छे से पीजिएगा, किसी भी पॉइंट पर अपनी बॉडी को डिहाइड्रेट नहीं करना है, ठीक है। कब कब एप्लीकेशन करें, देखिए हमें, हमने हफ्ते भर के लिए प्रिपेयर किया है। कंजम्पशन तो आपको एवरी सिंगल डे करना है, हर दिन करना है, लेकिन जो एप्लीकेशन है वो जिस दिन आप सर धो रहे हैं उस दिन कर सकते हैं, यानी कि हफ्ते में दो बार, या फिर अगर आप कंफर्टेबल हैं और मांड का पानी कोई भी स्टेन आपके बालों में नहीं छोड़ रहा है, कोई भी फ्लेकीनेस नहीं बना रहा है, तो आप इसको अल्टरनेट डेज भी यूज कर सकते हो, absolutely no problem. Normal shampoo cycle रखिए, कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है, एंड यू will be happy. जब आपको रिजल्ट्स मिल जाएं तो आपको क्या करना है, आपको वापस इस वीडियो पर आना है और लिखना है कि प्रेरणा we got the results. पूरे परिवार के लिए ये बहुत एक्साइटिंग होता है। आपके रिजल्ट्स मैं पिन कर देती हूँ ताकि बाकी सब लोग देख सकें और कॉन्फिडेंस ले सके। यकीन मानिए किसी और को कॉन्फिडेंस देने से ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपके लिए कुछ हो ही नहीं सकता। समझ में आया? रिवाइंड करके वापस सुनो, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आशा करती हूँ आप सभी को ये प्रस्तुति पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो थम्स अप दे दीजिए, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली में किसी को इसकी आवश्यकता है तो उसके साथ शेयर कर दीजिए। एक साथ करने में फनी कुछ और है कि नहीं? तो जल्दी से हम भी कुछ फन करने वाले हैं साथ साथ। गेस करो क्या? I see all in the next one with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए गाते रहिए, गुनगुनाते रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take care.